Hi, as my Twitter reaches 1 million followers, this milestone comes at a unique and unprecedented time in history. Social media helps me communicate with the people of Taiwan, but it also helps Taiwan connect.
Taiwan के दुनिया भर में बढ़ते कद से चीन कितना बौखलाया हुआ है, यह हाल में देखने को मिला। Taiwan की बड़ी अफसरों के माने तो चीन अमेरिका के राजनयिकों के दौरे से तमतमा गया है, क्योंकि हांगकांग के बाद अब चीन का अगला निशाना Taiwan है। शायद इसी की झलक अभी हाल ही में देखने को मिली, जब अमेरिका के राजनयिकों के Taiwan दौरे के समय ही चीनी फाइटर जेट्स ने Taiwan पर आक्रमण करने का प्रयास किया, लेकिन Taiwan की सेना की कार्यकुशलता के आगे चीन को दुम दबाकर भागना पड़ा। Taiwan में चीन के जे इलेवन और जे टेन विमानों के साथ घुसपैठ की गई। Taiwan रक्षा मंत्रालय की ओर से जारी बयान में एयरफोर्स ने कहा कि चाइनीज विमानों का जमीन से मार गिराने वाला एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइलों से पीछा किया गया। पेट्रोलिंग कर रहे ताइवानी लड़ाकू विमानों ने भी चीनी विमानों को सीमा से बाहर खदेड़ दिया। 2016 के बाद यह तीसरा मौका है जब चीनी लड़ाकू विमानों ने इस रेखा को पार किया, परंतु चीन ने ऐसा घटिया कदम उठाया ही क्यों? तो वैसे आपको बता दें, 40 साल बाद अमेरिकी राजनयिकों का दौरा था Taiwan का, जिसने चीन के पैरों तले से जमीन को खिसका दी। अमेरिका के स्वास्थ्य और मानव सेवा मंत्री एलेक्स अजार के नेतृत्व में रविवार को शीर्ष अमेरिकी दल के Taiwan पहुंचने से चिढ़ गया था चीन और उसने सुबह सुबह ही लड़ाकू विमानों के जरिए घुसपैठ करने की कोशिश करी, जिसका Taiwan द्वारा करारा जवाब दिया गया। और Taiwan ने इंतजार नहीं किया, बल्कि सीधे-सीधे मिसाइलों को दाग दिया और पेट्रोलिंग विमान को पीछे भी लगा दिया। इसके बाद जैसे-तैसे चीनी विमान वहां से भागा। चार दशक बाद अमेरिका से इस स्तर का कोई आधिकारिक दल Taiwan पहुंचा है। इतने सालों तक Taiwan को दबा कर रखने वाला चीन और Taiwan को अपना मानने वाला, Taiwan की आजादी को नकारने वाला चीन अब बहुत ही ज्यादा परेशान हो रहा है। वैसे आपको बता दें, Taiwan को अपमानित करने का कोई भी कसर चीन ने कभी नहीं छोड़ा था, लेकिन कोरोना के बाद से पूरी दुनिया में Taiwan का पासा पूरी तरह से पलट गया, क्योंकि Taiwan ने न केवल मास्क डिप्लोमेसी से दुनिया भर का दिल जीता, बल्कि Taiwan खिलाफ खुलकर मोर्चा संभालते हुए अपनी आजादी की तरफ Taiwan ने खुद भी कदम उठा लिया। और अब ऐसा समय आ गया है जब अमेरिका के आला अफसर Taiwan का दौरा कर रहे हैं, तो जाहिर सी बात है चीन को मिर्ची तो लगेगी ही। लेकिन Taiwan पर चीन के नापाक हमले से एक बात और सिद्ध होती है कि कैसे चीन अपने पड़ोसियों के लिए एक बहुत बड़ा खतरा बन चुका है, चाहे जापान हो, Taiwan हो या फिर भारत ही क्यों न। चीन ने अपने पड़ोसियों के नाक में दम कर रखा है। सच कहें तो Taiwan पर हवाई जेट से हमला करने की कोशिश करके चीन ने यह सिद्ध किया है कि Taiwan के बढ़ते हुए कद से वह बुरी तरीके से जल भुन गया है और Taiwan को कुचलने के लिए वह किसी भी हद तक जाने को तैयार है।